हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? I hope आप सभी अच्छे होंगे। प्यारे बच्चों, आज हम करेंगे कक्षा चार की एडग्रेड अभ्यास पुस्तिका के हिंदी के पाठ 19 को। इस पाठ का नाम है बच्चों, जब मैं पढ़ता था। ये पाठ गांधी जी के ऊपर है, जब वे पढ़ाई करते थे उस टाइम पे। अब देख लेते हैं इस पाठ के प्रश्न उत्तरों को। जो इस पाठ का पहला प्रश्न है बच्चों, वो है गांधी जी की माता किन विचारों की थी? तो जो गांधी जी की माता थी, वैसे तो उनका स्वभाव बहुत ही ज़्यादा सरल था, लेकिन उनके जो विचार थे वो धार्मिक प्रवृत्ति के थे। ठीक है बच्चों, तो इसका उत्तर हम दे देंगे धार्मिक विचारों की थी, अर्थात वो धर्म कर्म में बहुत ज़्यादा भरोसा करती थी। सुबह उठकर जैसे पूजा करना, जो भी धार्मिक बातें होती हैं उन उन पर वो चलती थी। ठीक है बच्चों, इस तरीके से आप प्रश्न क्रमांक एक का उत्तर लिख सकते हैं। प्रश्न क्रमांक दो है ये, शिक्षा का जरूरी अंग क्या है? तो बच्चों, अच्छा लिखना यानी कि अच्छी हैंडराइटिंग शिक्षा के लिए एक ज़रूरी अंग है। बच्चों, इस बात के ऊपर मेरे पास बहुत सारे कमेंट आते रहते हैं कि आपकी राइटिंग अच्छी नहीं है सर, लेकिन मैं क्या करूं बच्चों, मेरी राइटिंग मैं सुधारने की कोशिश कर रहा हूं लेकिन सुधर नहीं रही। लेकिन मैं दूसरे से भी नहीं लिखवा सकता क्योंकि इतना सारा मुझे कौन लिख कर देगा, तो मेरी थोड़ी सी मजबूरी है। ठीक है, जैसे गांधी जी ने भी लिखा है ना इस पार्ट को, जब आप पढ़ेंगे कि है ना मेरी राइटिंग अच्छी नहीं थी, लेकिन बाद में जो पका हुआ घड़ा होता है उस पर मिट्टी नहीं चढ़ सकती, मतलब एज हो चुकी है अब, अब है ना हैंड राइटिंग सुधर नहीं सकती, जैसी है वैसी से काम चलाना पड़ रहा है। और वैसे मैं ना टाइप करके बनाता हूँ तो ना ऐसी प्रॉब्लम नहीं आती, लेकिन इस टाइम पे क्या है बहुत सारी वीडियो बनानी पड़ रही है, तो है ना लिख कर बनाने से क्या मेरे लिए सरल पड़ रहा है। ठीक है बच्चों, इस प्रकार से आप प्रश्न क्रमांक दो का उत्तर दे सकते हैं। प्रश्न क्रमांक तीन है बच्चों, हमें सवेरे सवेरे खुली हवा में क्यों घूमना चाहिए? तो सवेरे सवेरे हमें खुली हवा में इसलिए घूमना चाहिए कि सुबह सुबह की जो हवा होती है वो बहुत ज़्यादा स्वच्छ होती है बच्चों, और स्वच्छ हवा हमारे शरीर के लिए बहुत ज़्यादा लाभकारी होती है, और घूमने से हमारे शरीर का क्या है, खून की चाल भी बनती है, जिससे हमारा स्वास्थ्य अच्छा रहता है। तो इसका उत्तर हम दे सकते हैं बच्चों, अच्छे स्वास्थ्य के लिए। ठीक है, अच्छे स्वास्थ्य के लिए। प्रश्न क्रमांक चार है बच्चों, वो है श्रवण कुमार की तरह आप अपने माता पिता के लिए क्या-क्या करेंगे? तो श्रवण कुमार की जैसे कि हमें स्टोरी पता है बच्चों कि श्रवण कुमार ने अपने माता को किस प्रकार से तीर्थ यात्रा के लिए लेकर गए थे, वो वो कितने बड़े मतलब अपने माता पिता के भक्त थे, वो कितना ज़्यादा अपने माता पिता को प्यार करते थे। ठीक है, तो उतना तो नहीं, लेकिन है ना क्या कहते हैं, हम भी अपने माता पिता को तीर्थ यात्रा करवाएंगे, लेकिन उस टाइप से नहीं जैसे उन्होंने करवाई थी, वो डोली टाइप की बना के फिर अपने कंधे पे रखकर एक साइड माता को बिठा कर एक साइड पिता को बिठा कर, उस टाइप से तो नहीं, लेकिन हम है ना साधन की मदद से तो करवा सकते हैं, ट्रेन बस की मदद से ले जाकर और तीर्थ यात्रा करवा सकते हो। प्लस जब हम घर पर हैं तो अपने माता पिता की सेवा कर सकते हैं। तो इस प्रश्न का उत्तर हम इस प्रकार से लिखेंगे बच्चों, श्रवण कुमार की तरह हम भी अपने माता पिता को तीर्थ यात्रा करवाएँगे तथा घर पर रहकर उनकी सेवा करेंगे। प्रश्न क्रमांक पाँच ये है बच्चों, दिए गए गद्यांश में से संज्ञा और सर्वनाम शब्द छांटकर लिखिए। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं बच्चों, हमें एक गद्यांश दिया है, इसमें संज्ञा शब्द और सर्वनाम शब्द को हमें छांट कर लिखना है। तो सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि संज्ञा क्या होती है और सर्वनाम क्या होता है। तो संज्ञा का मतलब बच्चों किसी भी चीज़ या फिर किसी भी वस्तु के नाम को हम संज्ञा कहते हैं, मतलब किसी भी नाम को हम संज्ञा कहते हैं। और सर्वनाम मतलब जो शब्द संज्ञा के स्थान पर प्रयोग होते हैं उन शब्दों को हम सर्वनाम कहते हैं। ठीक है बच्चों, सर्वनाम को मैं सबका नाम भी बोलता हूँ, इससे शॉर्ट में मैं याद रखता हूँ सबका नाम। मतलब जैसे पर्टिकुलर किसी व्यक्ति का नाम है, जैसे मे, मेरा नाम है तो है ना वो क्या कहते हैं संज्ञा में आएगा, लेकिन वे, उसके, वह कहकर बुला रहे हैं तो वो हम सबके लिए यूज़ कर सकते हैं ना ये वर्ड। तो ये इन शब्दों को हम क्या कहेंगे बच्चों, सर्वनाम कहेंगे। तो हमारा जो गद्यांश दिया है बच्चों वो है गांधी जी का जन्म पोरबंदर में हुआ, वे राजकोट पढ़ने गए, उन्होंने पुस्तकों में पढ़ा था कि सत्य बोलना लाभकारी होता है, हमें हमेशा अपना आचरण साफ रखना चाहिए। तो ये हमारा गद्यांश हो गया। इसमें से बच्चों जो संज्ञा शब्द हैं वो मैंने यहाँ छांट कर लिख दिए हैं, जैसे गांधी, पोरबंदर, राजकोट, पुस्तकों, सत्य आदि। और जो सर्वनाम शब्द हैं उन्हें भी मैंने इधर छांट कर लिख दिया है, जैसे वे, उन्होंने, हमें, अपना आदि। इस तरह इस तरीके से आप प्रश्न क्रमांक पाँच का उत्तर लिख सकते हैं। प्रश्न क्रमांक छः बच्चों, गांव के लोगों ने स्वस्थ रहने के क्या-क्या उपाय बताए। तो जैसा कि आप जानते हैं जो गांव के लोग होते हैं वो अपेक्षाकृत हमारे जो हम शहरों में रहते हैं उनकी अपेक्षा में उनका जो शरीर है वो हष्ट-पुष्ट होता है। तो उसका कारण ये है कि वो मेहनत ज़्यादा, हार्ड वर्क ज़्यादा करते हैं। ठीक है, वो सुबह सुबह घूमते हैं, व्यायाम करते हैं, उनकी जो दिनचर्या है वो इस तरीके की है कि उसमें भी बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क होता है, परिश्रम होता है, जिससे कि उनका स्वास्थ्य बहुत अच्छा रहता है और उनका खान पान भी बहुत अच्छा है बच्चों। तो इस प्रश्न के उत्तर को हम इस तरीके से लिख सकते हैं, गांव के लोगों ने स्वस्थ रहने के लिए खुली हवा में घूमना और व्यायाम करने के उपाय बताए हैं। इस प्रकार से ये प्रश्न क्रमांक छः का उत्तर आपका पूर्ण होता है। प्रश्न क्रमांक सात है बच्चों, ये है गांधी जी से जुड़े प्रसंगों को विस्तार से अपने शब्दों में लिखिए। तो ये मैंने कुछ गांधी जी से जुड़े प्रसंग लिख दिए हैं, जैसे कि पहला है सदा सत्य बोलना। तो हमें सदा सत्य बोलना चाहिए बच्चों, क्योंकि हम अगर बार-बार झूठ बोलते हैं तो हमारी छवि खराब होती है, ठीक है, हमारा कोई भरोसा नहीं कर सक करता। तो इसका हम लिखेंगे, हमें हमेशा सत्य बोलना चाहिए क्योंकि सत्य बोलने वाले मनुष्य की दूसरों के सामने अच्छी छवि बनती है। दूसरा है माता-पिता की सेवा का भाव। तो हमें अपने माता-पिता की सेवा करनी चाहिए क्योंकि इस संसार में उनसे बढ़कर कोई नहीं है। और तीसरा है व्यायाम करना चाहिए। व्यायाम का तो मैं आपको बता चुका हूँ कि व्यायाम करने से हमारा शरीर स्वस्थ रहता है और शरीर स्वस्थ है तो हमारा मस्तिष्क भी स्वस्थ रहेगा, ठीक है। और हम अपने ज़िंदगी अच्छे से जी पाएंगे जब हमारा शरीर स्वस्थ रहेगा। तो इसको हम लिखेंगे बच्चों, हमें रोज़ व्यायाम की आदत बनानी चाहिए क्योंकि ऐसा माना जाता है कि स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क का वास होता है। बच्चों, अब हम इस पाठ के मूल्यांकन के प्रश्न क्रमांक एक को देख लेते हैं। ये है, राजा हरिश्चंद्र नाटक से गांधी जी को क्या प्रेरणा मिली? तो उन्हें प्रेरणा मिली थी सत्य बोलने की। प्रश्न क्रमांक दो, मैंने सत्यवादी हरिश्चंद्र नाटक भी देखा था, बार बार उसे देखने की इच्छा होती थी। हरिश्चंद्र के सपने आते बार बार मेरे मन में भी यह बात उठती थी कि सभी हरिश्चंद्र की तरह सत्यवादी क्यों ना बने। यही बात मन में बैठ गई कि चाहे हरिश्चंद्र की भांति कष्ट उठाना पड़े पर सत्य को कभी नहीं छोड़ूंगा। तो ये आपको एक पैरा दिया है बच्चों, ठीक है। इसके प्रश्न क्रमांक एक है कि गांधी जी को राजा हरिश्चंद्र के सपने क्यों आते थे? गांधी जी को हरिश्चंद्र के सपने इसलिए आते थे क्योंकि ना जो हरिश्चंद्र जी का जो किरदार था वो उनके मन में बैठ गया था, उन्हें सत्य बोलना बहुत अच्छा लगा उनका, तो इसलिए बार बार उनके सपने हरिश्चंद्र जी के सपने आते थे। तो इसका उत्तर आप इस प्रकार से लिखेंगे बच्चों, क्योंकि राजा हरिश्चंद्र का किरदार गांधी जी के मन में बैठ गया। बच्चों, अब हम इसका प्रश्न क्रमांक दो देख लेते हैं, जो है नाटक देखकर गांधी जी के मन में क्या प्रभाव पड़ा। तो जो हरिश्चंद्र जी का नाटक देखा था गांधी जी ने, तो उनके मन में यह प्रभाव पड़ा कि वो हमेशा अब सत्य बोलेंगे, चाहे उन्हें कितना भी कष्ट क्यों ना झेलना पड़े। कई बार उन्हें कष्ट भी झेलना पड़ा इसकी वजह से, लेकिन उन्होंने हमेशा सत्य बोला और सत्य का साथ कभी नहीं छोड़ा गांधी जी ने। तो इसका उत्तर आप लिखेंगे हमेशा सत्य बोलने का। तो अब इस पाठ के मूल्यांकन के प्रश्न क्रमांक तीन को देख लेते हैं, जो कि इस पाठ का अंतिम प्रश्न भी है। ये है बच्चों, गांधी जी के बारे में दिए गए बिंदुओं के आधार पर उत्तर लिखिए। तो इनका जो नाम था गांधी जी का वो था मोहनदास करमचंद गांधी। इनका जन्म हुआ था बच्चों दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनहत्तर में। परिवेश, परिवेश का मतलब होता है बच्चों जो इनके चारों तरफ जो चीज़ें थीं, तो ये इनका परिवेश था। एक तो सिद्धांतवादी थे, ठीक है, और दूसरा देश को बहुत ज़्यादा महत्व देते थे, बहुत ज़्यादा बड़े देशभक्त थे गांधी जी, ठीक है। इनकी शिक्षा जो हुई थी वो हुई थी राजकोट में। दिनचर्या, दिनचर्या इनकी सैद्धांतिक थी, मतलब कुछ नियम कानून थे, सुबह उठ के घूमने जाना है तो घूमने जाना ही है, ठीक है, जिस टाइम पे जो काम करना है वो करना ही है, दृढ़ संकल्पी टाइप के जो होते हैं, ठीक है। अब है पारिवारिक स्थिति। पारिवारिक स्थिति इनकी मध्यम थी, मतलब ये ना ज़्यादा अमीर थे ना ज़्यादा गरीब थे, मध्यम थे, मिडिल क्लास की पारिवारिक स्थिति थी। इनकी अच्छी आदतें, अच्छी आदतों में एक तो सत्य बोलना, दूसरा था व्यायाम करना, ठीक है।
और फिर ये बच्चों आपके लिए मददगार, इनके लिए मददगार एक तो है ना जो श्रवण पितृ भक्ति नामक पुस्तक इन्होंने पढ़ी थी, श्रवण कुमार की जो पुस्तक पढ़ी थी वो मददगार साबित हुई। और दूसरा सत्यवादी हरिश्चंद्र का नाटक इनके लिए बहुत ज़्यादा मददगार हुआ। तो इसी के साथ बच्चों ये वीडियो हमारी कंप्लीट होती है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा और वीडियो को लाइक करके जाइएगा। तो बच्चों आपसे मिलते हैं हम अपनी अगली वीडियो में।